नमस्कार, मैं रितु तोमर, स्वागत है आपका न्यूज स्टेट के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। आज हम बात करने वाले हैं सुल्तानपुर के मंगेश यादव के एनकाउंटर को लेकर, जिसको लेकर लगातार सियासत तेज होती जा रही है। थोड़े दिनों पहले अखिलेश यादव ने इस एनकाउंटर को लेकर कई सवाल खड़े किए थे और अभी हाल ही में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अखिलेश यादव के जो सवाल थे उनको लेकर जवाब भी दिया है। मेरे साथ में हमेशा जुड़ेंगी इस चर्चा में, इसके साथ ही वो ये बताएंगी कि आखिर इस पूरे मामले में जो सियासत गर्मा रही है, इसमें समाजवादी पार्टी की तरफ से अभी तक क्या कुछ कहा गया है और बीजेपी ने उसका किस तरीके से जवाब दिया है।
जी। देखिए, Mangesh Yadav के एनकाउंटर के बाद उत्तर प्रदेश में जो राजनीति है वो अपने चरम पर है। विपक्ष लगातार सरकार को घेरने की कोशिश कर रही है। योगी आदित्यनाथ की जो सरकार है उस पर तमाम जो ब्लेम्स लग रहे हैं, ये कहा जा रहा है राहुल गांधी और अखिलेश यादव की तरफ से ये कहा जा रहा है कि रूल जो है, जो कानून है, जिसकी सरकार है, बीजेपी की सरकार है, बीजेपी सरकार खुद इस कानून का धज्जियां उड़ा रही है। लॉ एंड ऑर्डर को कोई फॉलो नहीं कर रहा है। अखिलेश यादव ने ये सवाल पूछा है योगी आदित्यनाथ से कि जो प्रदेश में जो कानून है, किस अपराधी को क्या दंड मिलेगा, इसका ये काम देखना सरकार का है या पुलिस का है, या फिर जो कोई अपराधी है उसके लिए एक मापदंड होते हैं, एक, एक पूरा प्रोसेस फॉलो होता है, एक कानून है, उस कानून के तहत प्रदेश में काम नहीं किया जा रहा है, सरेआम एनकाउंटर किया जा रहा है। वही योगी आदित्यनाथ ने भी इस बयान पर पलटवार करते हुए कहा है कि समाजवादी पार्टी और कांग्रेस को इतनी ज़्यादा मिर्ची क्यों लग रही है जब दंगाइयों और जब अपराधियों के ऊपर जब गोली चल रही है। उन्होंने ये कहा कि जो Mangesh Yadav था वो एक अपराधी था जिसके ऊपर इनाम रखा गया था, वो बंदूक की नोक पर ज्वेलरी शॉप में घुसकर लोगों को डरा धमका कर वहां से पैसे ले रहा था। और यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट ये है कि योगी आदित्यनाथ ने जिक्र किया है, दलितों का जिक्र किया है कि वो जिसके ऊपर बंदूक रख रहा था वो दलित, दलित हो सकते थे, कि, किसी पिछड़े वर्ग के लोग हो सकते थे, वो किसी की भी जान ले सकता था। इसी वजह से वहां पर पुलिस ने जवाबी कार्रवाई में, जवाबी कार्रवाई में ये एक्शन लिया। अब देखिए, यहाँ पर उपचुनाव से पहले लगातार ऐसी तस्वीरें सामने आ रही है। पहले आ, समाजवादी पार्टी बीजेपी को घेरने की कोशिश करती है, इसके पहले लाल टोपी पर भी सियासत गरमाई, इसके पहले जो नवाब नवाब सिंह यादव और मोइद खान वाला मामला था, तो लगातार हम ऐसे मामले देख रहे हैं कि उपचुनाव से पहले एक के बाद एक ऐसी तस्वीरें सामने आ रही है जिसमें पक्ष और विपक्ष लगातार आपस में भिड़ रहे हैं। और ये जो Mangesh Yadav वाला जो मुद्दा है, एक तरफ बहुत ही साफ शब्दों में बताती हूँ, समाजवादी पार्टी और कांग्रेस, विपक्ष योगी आदित्यनाथ पर यह कह रहा है कि सरकार जो है प्रदेश में वो लॉ कानून को फॉलो नहीं कर रही है, वो धड़ल्ले से इसे तोड़ते जा रही है। और वही योगी आदित्यनाथ का ये कहना है कि जब अपराधियों पर, जब शिकंजा कसा जाता है तो आखिर विपक्ष को इतनी मिर्ची क्यों लगती है? और ये सारी घटनाएं जो है उपचुनाव से पहले सामने आ रही है और इसका असर कहीं ना कहीं उपचुनाव पर देखने को मिलेगा।
बिल्कुल मिशा, ठीक कहा आपने कि देखो उपचुनाव है तो उससे पहले जाहिर तौर पर सियासत का जो रूप है कुछ इसी तरीके से देखने को मिलता है। और जो अभी हाल ही में हो रहा है, इससे पहले अखिलेश यादव की तरफ से ये कहा गया था कि जो योगी सरकार है वो जाति देखकर एनकाउंटर करती है, यानी कि वो यादव जाति से आते हैं इसलिए उनका एनकाउंटर कर दिया गया, क्योंकि परिवार की तरफ से भी आरोप लगाया गया है कि Mangesh Yadav को दो दिन पहले उठवा लिया गया था, उसके बाद फेक एनकाउंटर कर दिया गया, जो मुख्य आरोपी थे उन सभी को सरेंडर करवा दिया गया।
बिल्कुल।
इस तरह की एक साजिश रचने का आरोप पूरी तरह से लगाया गया है योगी सरकार के ऊपर, जिसको लेकर ये पूरा विवाद खड़ा हो गया। अब ऐसे में जाहिर तौर पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की तरफ से भी जवाब आना लाजमी था, जिसमें उन्होंने कहा कि जब गुंडों पर कार्रवाई होती है तो उसके बाद समाजवादी पार्टी को बुरा लगता है, उनको पसंद नहीं है। क्योंकि इससे पहले भी लखनऊ का छेड़खानी का जो मामला था उसमें हमने देखा था कि सदन में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक लिस्ट पूरी पढ़ी थी, जिसमें उन्होंने स्टार्टिंग के दो नाम लिए थे, जो कि एक मुस्लिम वर्ग से था और एक यादव वर्ग से था। तो कहीं ना कहीं उनके ऊपर ये आरोप लग गया क्योंकि उसमें यादव वर्ग से कोई है, तो ऐसे में उन्होंने टारगेट किया है जाति को।
बिल्कुल।
लेकिन जाहिर है कि अपराधी की कोई जात नहीं होती और अगर अपराधी ने कोई गलती की है, कोई अपराध किया है तो कार्रवाई होगी। और इसी तरह से ये एनकाउंटर हुआ और एनकाउंटर में वो मारा गया, तो ऐसे में आखिर समाजवादी पार्टी को किस तरह की हमदर्दी है। लेकिन अकेले हम्म
मैं आपको एक और चीज ऐड ऑन करना चाहूंगी। योगी आदित्यनाथ ने अपने बयान में ये भी कहा है, कहीं ना कहीं इशारों इशारों में अखिलेश यादव और राहुल गांधी पर निशाना साधते हुए कहा कि विरासत में सियासत मिल सकती है लेकिन बुद्धि नहीं मिल सकती है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, विरासत में सियासत मिल सकती है, बुद्धि नहीं मिल सकती है, ये बात बिल्कुल ठीक है। और ये जाहिर तौर पर सीधा निशाना अखिलेश यादव के ऊपर है। हालांकि राहुल गांधी भी पीछे नहीं है, उन्होंने भी इस चीज को लेकर कई बार सवाल उठाए हैं और इस बार उन्होंने ट्वीट भी किया है। सीधा सीधा उन्होंने कहा है कि जो यहाँ पर लॉ की रूल बुक है वो उसको फॉलो नहीं करते हैं, संविधान के लिए वो दिखावा करते हैं, किताबें लेकर बाहर चलते जरूर हैं लेकिन वो संविधान को फॉलो नहीं कर रहे हैं। इस तरह के तमाम इल्जाम लगाए जा रहे हैं। मैं आपको यहाँ पर यह भी बता दूं कि ये जो लूटकांड हुआ है इसमें क्योंकि एक ज्वेलरी शॉप से लूट की वारदात को अंजाम दिया गया, इसमें और भी कई आरोपी हैं जिसमें चार से पांच ऐसे हैं जिन्होंने सरेंडर कर दिया। Mangesh Yadav की बात की जा रही है कि क्योंकि उनकी तरफ से फायरिंग की गई थी Mangesh Yadav की तरफ से, और ऐसे में जवाबी फायरिंग में Mangesh Yadav को गोली लगी जिसमें Mangesh Yadav की मौत हो गई। एक लाख रुपए का इनाम Mangesh Yadav के ऊपर रहा है, लेकिन और भी आरोपी हैं जो कि यादव की कैटेगरी से ही आते हैं। तो ऐसे में अगर उन यादव कैटेगरी के आने वाले अपराधियों को छोड़ दिया गया तो अब ये जो बात उठ रही है ये क्यों उठ रही है, इस तरह के कई तरह के सवाल खड़े हो रहे हैं। हालांकि हम देखें तो इसमें और भी कई तरह के एंगल निकल कर आते हैं, लेकिन अभी फिलहाल जो यहाँ पर जोर दिया जा रहा है वो जाति को लेकर बार बार इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि उपचुनाव नजदीक।
जाति को लेकर है। देखिए, कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता है कि बीजेपी की तरफ से लगातार ये कहा जा रहा है कि यादव सरनेम था इस वजह से अखिलेश यादव काफी ज्यादा मुखर होकर सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो क्या ये कहना गलत नहीं होगा कि अगर कोई किसी शख्स का नाम नाम के आगे अगर यादव लगा हुआ है और वो एक अपराधी है तो क्या अखिलेश यादव हर बार इन अपराधियों को बचाने की कोशिश करेंगे?
बिल्कुल
क्योंकि ऐसा ही मामला नवाब सिंह यादव के केस में भी हुआ था कि वो आ, डिम्पल यादव के करीबी माने जाते थे और उसके बाद उनके नाम के आगे यादव था, तो वहां पर भी जाति का जो कार्ड था वो वहां पर भी खेला गया था। तो ये आखिर क्यों कि हम हमेशा ये कहते हैं कि जो एक अपराधी होता है उसका कोई जात नहीं होता, उसकी कोई धर्म नहीं होता, अपराधी अपराधी होता है।
बिल्कुल
तो आखिर क्यों ये बार-बार ये किस तरीके का आ, किस तरीके का संदेश देने की कोशिश हो रही है कि किस तरीके से बार-बार अगर यादव की जगह अगर उसके नाम के आगे कुछ और कोई और सरनेम होता तो क्या अखिलेश यादव क्या तब भी इसी तरीके से मुखर होकर सपोर्ट करते?
बिल्कुल बिल्कुल।
चलिए एक तरफ से हम समझ सकते हैं कि अखिलेश यादव सामने आकर बीजेपी सरकार पर सवाल खड़े कर रहे हैं, लेकिन राहुल गांधी का यहाँ पर क्या एजेंडा है, उनका यहाँ पर क्या मकसद है?
जाहिर तौर पर देखिए, कांग्रेस गठबंधन में है समाजवादी पार्टी के साथ में, अब गठबंधन में है तो अपने साथ वाली पार्टी का सपोर्ट तो करना पड़ेगा, इसमें कोई दूसरी बात खड़ी नहीं होती।
बिल्कुल।
सबसे बड़ी बात है कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया कि और भी यादव नाम के जा, जाति के जो लोग हैं वो इस कांड में शामिल थे, जिसमें उनके नाम है यहाँ पर Mangesh Yadav के अलावा अंकित यादव एक नाम है। और क्योंकि एम वाई समीकरण को लेकर खासकर टारगेट किया जाता है समाजवादी पार्टी को, जिसमें इसमें विपिन सिंह, विनय शुक्ला, अजय यादव, अरविंद यादव, विवेक सिंह, दुर्गेश सिंह, ये सभी जो लोग हैं इस पूरे कांड में शामिल थे। लेकिन क्योंकि एक आरोपी मारा गया एनकाउंटर में, अब जो भी उसके पीछे वजह रही हो, लेकिन सीधा सीधा साजिश करने का आरोप लगाया गया। मेरे साथ में क्योंकि अमिषा जी आपने काफी हद तक हमें जानकारी दे दी है, थोड़ा और हम इस बारे में विश्लेषण करेंगे, पंकज जी हमारे साथ में जुड़ेंगे आगे चर्चा के लिए, क्योंकि देखिए लूट कांड का मामला है लेकिन बात सियासत तक पहुंच गई है।
जी।
लूट कांड अपराधी नौ से दस अपराधी इसमें शामिल रहे हैं, लेकिन Mangesh Yadav encounter में मारा जाता है। इससे पहले हमने देखा जब अयोध्या कांड हुआ तो वहां पर भी डीएनए टेस्ट की मांग कर दी जाती है। अब क्योंकि एम वाई समीकरण बड़ा फेमस रहा है समाजवादी पार्टी का, वहां पर हमने मुस्लिम को देखा, अब क्योंकि वो तो नेता थे उनकी पार्टी के, कार्यकर्ता नेता, और यहाँ पर हमने देखा कि एक अपराधी जिसके लिए कहा जा रहा है कि टारगेट करते हैं जाति को लेकर, जाहिर तौर पर कुछ दिनों पहले जो सदन में हुआ उसके बाद एक और जो ये मामला हुआ, और ये कोई पहली बार नहीं हुआ है कि समाजवादी पार्टी जाति को ढूंढ रही है, लेकिन किसी अपराधी में जाति ढूंढना कहाँ तक ठीक है, कैसे देखें इसे?
देखिए इस सब इस इनकाउंटर पे सिर्फ जाति नहीं, कई एंगल से सवाल उठ रहे हैं।
हम्म हम्म
जो Mangesh Yadav की माँ और उनकी बहन का कहना है, जो यूपी पुलिस रात में यूपी एसटीएफ की टीम सादी वर्दी में रात में आई, दो बजे उठा के ले गई, उसके बाद से फिर उनका सुबह में आया था जो उनका एनकाउंटर हो गया। इससे पहले भी खबरें आती है, जो उससे पहले भी पूछताछ के लिए Mangesh Yadav को पुलिस लेके गई थी। उसके बाद फिर सवाल यहाँ पे भी उठ रहा है, जो पहले जो आरोपी थे उन लोगों के लिए पचास पचास हजार रुपये का इनाम घोषित किया गया, फिर एक लाख रुपया कर दिया गया, फिर उसके बाद से उनका इनकाउंटर हो जाता है।
हम्म।
उसके बाद जो मेन जो मेन मास्टरमाइंड है वो किसी खास जाति के होने के कारण उनको उसको बचाया जाता है। तो इसमें कई इस इनकाउंटर में पेच भी है। तो देखिए, सियासत होना सब अपनी अपनी जगह है, लेकिन अपराधी ना बचे, और बेगुनाह को सजा ना मिले। ये हमारा जो रूल ऑफ लॉ जो हमारा है ये कहता है जो अपराधी को हो और एक बेगुनाह को बचाने के लिए अगर सौ भी अपराधी को छोड़ना पड़े तो हम करते हैं। इस पे सवाल ये उठता है इनकाउंटर पे, अगर इनकाउंटर पे सवाल उठ रहा है तो एक जो सभी लोग लगातार जांच कर रहे हैं, जो सुप्रीम कोर्ट के जज या सीबीआई जांच के से इसकी निगरानी में मतलब सीबीआई जांच हो जानी चाहिए, जो दूध का दूध पानी का पानी अलग मतलब साफ हो जाए।
हम्म हम्म। हम्म।
इस पे देखिए योगी आदित्यनाथ शुरू से लॉ एंड ऑर्डर को लेके जिस तरह से हमलावर हैं और योगी आदित्यनाथ जिस तरह से बोल रहे हैं, जो उत्तर प्रदेश में 2017 के बाद में जब वो सत्ता में आए तो उससे पहले यहाँ पे गुंडा और इनका ये था, और समाजवादी पार्टी पे खुलेआम ये योगी आदित्यनाथ बोलते हैं, जो समाजवादी पार्टी में जो जितना बड़ा बदमाश होता है, क्रिमिनल बैकग्राउंड से होता है, उनको इतना बड़ा समाजवादी पार्टी में ओहदा और सम्मान सम्मान मिलता है।
हम्म। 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 औहदा मिलता है, औहदा पद मिलता है, बिल्कुल।
और योगी आदित्यनाथ आप पिछले सात सालों से योगी आदित्यनाथ जब से कार्यकाल में आए तो लगातार लॉ लॉ एंड ऑर्डर को लेके,
इसमें एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल आप मुख्तार अंसारी का ले लीजिए। मुख्तार अंसारी जिनकी अभी हाल ही में मौत हुई, जाहिर तौर पर कितने केसेस उनके ऊपर रहे हैं, एक जाना माना नाम अपराध जगत में, लेकिन देखिए वहां पर मिट्टी डालने जाना, और ये बात खुद इन्होंने कही थी मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कि कल्याण सिंह के लिए आपने एक शब्द नहीं कहा, लेकिन आप वहां मिट्टी डालने के लिए
लेकिन देखिए नहीं नहीं देखिए बात आपकी सही है, लेकिन दिक्कत ये है जो किसी का निजी होता है, मान लीजिए वो है वो गए मिट्टी डालने में बुराई नहीं है, लेकिन एक उसको व्यक्तिगत उस पर हमला कर देना ये ये सियासत में ही हो सकता है।
हम्म। हम्म।
मुख्तार अंसारी क्रिमिनल थे, क्रिमिनल बैकग्राउंड के थे, सब कुछ था, तो ये उनका इनकाउंटर मतलब उनको जिस तरह से मारा गया, क्या उसको जायज ठहराया जा सकता है?
हम्म। हम्म। विकास दुबे का भी एनकाउंटर हुआ तो उसके ऊपर कोई सवाल नहीं उठा, उसके ऊपर ब्राह्मण जाति के लोगों ने सवाल उठाया, लेकिन अखिलेश यादव की तरफ से कुछ नहीं आया।
हाँ, तो क्या
तो क्या जाति विकास दुबे में नहीं दिखाई दी?
नहीं देखिए जब अपने ऊपर आता है ना
वोटर मेरे हिसाब से लगता है, देखिए वोट बैंक की राजनीति है, क्योंकि यादव कैटेगरी के वोट हमें मिलते हैं तो हमें उनका दुख ज्यादा बड़ा दिखाई देता है।
वो देखिए सब देखिए सियासत हाँ हमें तो तो ये भी तो देखिए जो यो, योगी आदित्यनाथ भी लगातार इस मुद्दे को उठा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
जो आपको गोमती नगर वाला मामला था उस पे जो छेड़खानी करने वाले जो दंपत्ति के साथ छेड़खानी करने वाले तो कई लोग उसमें थे, लेकिन उसमें से सिर्फ दो लोगों का नाम लिया, एक यादव का और एक मुस्लिम का, है ना।
हम्म। हम्म।
तो देखिए सियासत को अपने अपने फायदे के अपने अपने फायदे के हिसाब से आपके आपकी गोटी कैसे फिट हो रहा है, आपकी सियासी रोटी रोटी कैसे सेके जाएगी, तो उस पर सारा ताना बाना होता है।
नहीं, मौका तो कोई नहीं छोड़ता। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
सीएम योगी का सिर्फ मतलब सीएम योगी का मोटो है जो प्रदेश में लॉ एंड ऑर्डर के नाम पे लोगों को ये बताना, जो देखिए जो सपा है हमसे पहले जो सरकार थी वो मतलब इस तरह का लॉ एंड ऑर्डर नहीं था, हमारे टाइम में ये है।
हम्म। हम्म।
हाँ, लेकिन ठीक है लॉ एंड ऑर्डर ये आप कीजिए, लेकिन बेगुनाह को कभी ये नहीं होना चाहिए।
लेकिन एक बार चलो स्टेटस बता देते हैं लोगों को, दर्शकों को कि आखिर क्या रहा है 2017 से लेकर 2023 तक अगर हम क्रिमिनल रिकॉर्ड्स की बात करें जिनके एनकाउंटर में जो लोग मारे गए हैं। उत्तर प्रदेश में अब तक एक सौ तिरासी अपराधी मारे गए हैं। मारे गए इन अपराधियों में इकसठ मुस्लिम रहे हैं, 18 ब्राह्मण, सोलह ठाकुर, 15 जाट और 14 यादव, 13 दलित, 3 ट्राइब्स, 2 सिख, 7 ओबीसी और 34 अन्य शामिल है। देखिए अगर हम इसके हिसाब से देखें तो 18 ब्राह्मण है, 16 ठाकुर है, 61 मुस्लिम है, लेकिन यादव का नंबर 14। तो देखिए फिर ये बात तो गलत है सवाल है ना।
हाँ, तो फिर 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 देखिए यहाँ पे फिर तो सवाल उठाना तो फिर खुद ब खुद ये होता है। हाँ, लेकिन देखिए इनकाउंटर जाति का देखिए जाति का नहीं, देखिए इनकाउंटर देखिए किसी भी बेगुनाह की जान नहीं जाए और कोई बदमाश है तो पुलिस को या ये नहीं है, हक नहीं है कि उसे एक कानून व्यवस्था है।
तो अब देखिए इसमें जाति के तौर पर जाहिर तौर पर एनकाउंटर करना, हाँ।
फिर अगर पुलिस प्रशासन ही अपना न्याय करने लगेगी तो फिर कानून कहाँ रहेगा, फिर कोर्ट की क्या जरूरत है।
हम्म।
तो इस तरह से नहीं होना चाहिए। अगर इनकाउंटर में कोई भी शक एंड सुबह शक और सुबह है, यूपी पुलिस के दामन पे भी, एसटीएफ के दामन पे भी छींटे पड़ रहे हैं इसके, तो इसका एक मुकम्मल जांच हो जाना चाहिए, दूध का दूध पानी का पानी हो, हो जाना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल ठीक है। तो जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।